Good evening railway NTPC CBT one का आपका रिजल्ट दे दिया गया है। और इस वीडियो में क्या चीज़ रहना है सबसे पहले मैं इसका कुछ पॉइंट वार इस पर चर्चा कर देता हूँ। उसके बाद आपको सुविधा हो जाएगी कि इस वीडियो में क्या है उसको देखने में। सबसे पहले तो इसमें हम चर्चा करेंगे normalisation में भारी उतार चढ़ाव, इस पर एक बार चर्चा करेंगे। इसके बाद कई सारे स्टूडेंट्स का रिजल्ट्स निर्धारित कट ऑफ से ज़्यादा रहने के बावजूद नहीं होना। इसके बाद है कि इंडिविजुअल Protest स्टूडेंट के द्वारा अपनी मांग को लेकर के अभी लगातार किया जा रहा है। इसके बाद कुछ टीचर्स के द्वारा इंडिविजुअल ट्विटर कैंपेन चलाया जा रहा है। इसके बाद क्या आंदोलन जायज़ रेलवे के अकॉर्डिंग एवं स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग, दोनों का देखने का अलग-अलग पहलू है, इस पर चर्चा करेंगे। इसके बाद फ्रस्ट्रेट स्टूडेंट्स, अभी हम देख रहे हैं लगातार स्टूडेंट जो फ़ोन करते हैं भारी फ्रस्ट्रेशन में है, भारी परेशानी में है और भारी आक्रोश में भी हैं, तो उनके लिए मेरा कुछ खास सजेशन होगा। और दूसरा कि जिनका रिजल्ट हो चुका है उनके लिए भी मेरा खास सजेशन होगा। और लास्ट में हम इस बात पर चर्चा करेंगे कि आखिर इसको लेकर के Protest जो सारे टीचर्स मिलकर के अभी चाह रहे हैं वो कितना हद तक जायज़ है और किस रूप में उसको आगे बढ़ाना चाहिए और उसका प्रोग्रेस रिपोर्ट आपका क्या है, इस सारे बातों पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले तो हम आते हैं कि normalisation में भारी उतार चढ़ाव। अभी आप देखेंगे कि जहाँ तक normalisation की बात है कि जीरो से लेकर के 24 मार्च तक की वृद्धि हुई है। टफ सेट जहाँ पर भी था वहाँ मैक्सिमम बढ़ोतरी हुई, 17 से 24 मार्च 25 मार्च तक का बढ़ोतरी हुआ है। और जो मॉडरेट सेट था तो वहाँ पर 15-16 मार्च तक का वृद्धि हुआ है। और जो इजी सेट था जीरो से 7-8 नंबर तक बढ़ा है। तो इतना भारी उतार चढ़ाव क्यों हुआ है? तो ये तो निर्भर करता है कि क्वेश्चन की प्रकृति पर, जहाँ भी टफ, बहुत ज़्यादा टफ था तो वहाँ मैक्सिमम वृद्धि हुई है। एक्चुअली में इसमें एक चीज़ और समझना है कि अगर आप अधिक से अधिक टफ क्वेश्चन को अटेम्प्ट किए हैं तो वहाँ पर मार्क्स आपका ज़्यादा बढ़ता है। कई बार आपको देखने को मिलता है कि एक ही सीटिंग में आप भी 70 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, दूसरे बच्चे भी 70 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, तो वैसी परिस्थिति में पता चलता है कि दोनों का मार्क्स समान ना होकर के तब भी मार्क्स में अंतर है दोनों का। तो वहाँ पर कारण ये होता है कि हो सकता है कि 70 क्वेश्चन आपने जो अटेम्प्ट किया है उसमें साथ में टफ क्वेश्चन की भी संख्या अधिक होगी और इजी क्वेश्चन की संख्या बनिस्बत कम होगी दूसरे बच्चों के सेम सीटिंग वाले का, इसलिए यहाँ पर मार्क्स में आपका उतार चढ़ाव हो सकता है। तो इस पर चूँकि ये <clears throat> एक रूल के तहत होता है, normalisation रूल के तहत, इसलिए इसमें बहुत ज़्यादा आप प्रश्न चिन्ह उठा भी नहीं सकते हैं। तो ये उतार चढ़ाव भारी रहा है।
और उसका स्टूडेंट को लाभ भी मिला है और कहीं कहीं इसका लॉस भी हुआ है जिन बच्चों का कम बढ़ा है। तो सब स्वाभाविक है कि आप मान सकते हैं कि ऑलरेडी जिनका मैक्सिमम मार्क्स था, क्वेश्चन अगर आसान था तो वहाँ वृद्धि आपको कम देखने को मिली है। तो ये अभी उचित समय नहीं है इस पर चर्चा करने का, लेकिन हम हाँ दूसरे बात पे हम चर्चा करेंगे। <clears throat> कई सारे ऐसे भी बच्चे आए मेरे व्हाट्सएप पर भी मैसेज किए हुए हैं वो स्टूडेंट कि निर्धारित जो कट ऑफ तय किया, कट ऑफ अभी दिया गया है, उन बच्चे का मार्क्स संबंधित बोर्ड में उससे अधिक है, फिर भी उनका रिजल्ट नहीं आया है। तो हमको लगता है कि एक दो दिन आप वेट करें, इसका कुछ ना कुछ निकल, निष्कर्ष निकल करके बाहर आपका आएगा। इसके बाद हम इस बात पर चर्चा करना चाहते हैं कि कुछ बच्चे आज कोचिंग संस्थान पर भी आए थे और कई जगह हम लगातार देख रहे हैं, व्हाट्सएप पर भी कई सारे वीडियो वायरल हो रहे हैं कि इंडिविजुअल ऑफलाइन लगातार Protest में लगे हुए हैं, हालांकि उनकी संख्या एकदम लिमिट है। तो ये बात आप समझ लीजिए कि जब तक आप में <clears throat> एकजुटता नहीं रहेगी, जब तक आप अधिक से अधिक संख्या में नहीं रहेंगे, तब तक कोई भी अभियान आपका सफल नहीं होना है। इसलिए सबसे पहले तो आपस में कैसे आपकी संख्या बढ़ेगी ये महत्वपूर्ण है। कुछ टीचर को भी हम देखें कि अभी आपका ट्विटर कैंपेन में लगे हुए हैं, ट्विटर कैंपेन हो रहा है, तो स्वाभाविक है कि इंडिविजुअल ट्विटर कैंपेन होगा, चाहे टीचर के माध्यम से हो या स्टूडेंट के माध्यम से होगा, तो थोड़ा सा परेशानी रहेगी, संख्या आपका अधिक से अधिक नहीं होगा। तो और दूसरी बात ये भी समझना है कि मैक्सिमम चूँकि स्टूडेंट अभी परेशान हैं, तो निश्चित रूप से जो स्टूडेंट उन बच्चों को पढ़ाए हुए हैं तो साथ में वो भी परेशान चल रहे हैं और सारे टीचर्स चाह रहे हैं कि आपका जो भी परेशानी है, जो परेशानी आपका दिख रहा है, तो उसमें आपका कंधे से कंधे मिला करके सारे टीचर्स चलेंगे और एकदम साथ में आपका आगे बढ़ेंगे। तो उसके लिए तो जैसे पिछली बार डिजिटल Protest हुआ तो उसके लिए दो तीन मीटिंग रखा गया था, सबकी आपस में सहमति बनाने की कोशिश की गई और जब सबके आपस में सहमति बन गई तो सारे टीचर्स वीडियो बनाए और स्टूडेंट भी लगातार उससे प्रभावित होकर के जब कैंपेन चला तो उसमें अधिक से अधिक संख्या में पार्टिसिपेंट बने। तो हम चाहते हैं कि कल एक हमारा मीटिंग हुआ रात में 10 बजे जूम पर, तो उसमें बहुत सारे टीचर उपस्थित हुए थे, लेकिन एक संख्या जो दिखना चाहिए था वहाँ पर भी कमी हमको दिखा। तो आज हम लोग सारे टीचर्स का जो टीचर कल उपस्थित हुए थे उस Protest के लिए जूम मीटिंग में, तो सारे टीचर टीचर का यही होमवर्क रहा कि आज सारे टीचर्स अधिक से अधिक संख्या बढ़ाने का कोशिश करेंगे, दूसरे तीसरे टीचर्स से बात करेंगे और तब एकजुट होकर के रात में 10 बजे मीटिंग में ये निर्णय लेंगे कि किस दिन ये Protest, आपका डिजिटल Protest या ट्विटर कैंपेन जो भी होना है उसको हम लोग किस रूप में आगे बढ़ाएं, उसका हैशटैग क्या होगा वगैरह वगैरह हर बात पे चर्चा होगी। तो समझिए कि आप देखे होंगे कल खान सर भी वीडियो बनाए, कुमार गौरव सर का भी आप देखे होंगे और बाकी के अन्य शिक्षक जो भी यूट्यूब पर एक्टिव हैं, एमडी क्लासेस वाले सत्यम जी हैं, प्रकाश अवस्थी सर हैं, उमंग स्टडी वाले सर हैं, एस के झा सर हैं और भी कई सारे टीचर्स हैं जिनका नाम हम हम दिमाग में हमारा नहीं भी आ रहा है। तो सब टीचर की इस बात में आपकी सहमति है और सारे टीचर्स आज रात में 10 बजे जूम मीटिंग में शामिल होंगे। और ये आप मान लीजिए कि जो आज का निर्णय होगा वो बहुत प्रभावी होगा और निश्चित रूप से सरकार को उससे सरकार को प्रभावित करेगी ही करेगी और सारे स्टूडेंट का वहाँ सपोर्ट भी मिलेगा। तो अब मूल बातों पर अगर हम आते हैं तो कि आखिर ये आंदोलन किस लिए? तो ये आंदोलन इसलिए कि हम मानते हैं कि रेलवे के द्वारा ये सफाई निश्चित रूप से दी जाएगी कि हमने नोटिफिकेशन में ये बात डाल रखा था कि ये level by level C B T two exam लेने का। तो मेरा कहना ये है कि ठीक है, आप नोटिफिकेशन में डाल रखे थे, लेकिन इतना अंदाज़ा ना तो बच्चों का था और ना ही किसी टीचर का था कि इतना ज़्यादा इससे प्रभावित होना है। सारे बच्चे या टीचर समझ रहे थे कि जो 20 गुना रिजल्ट दिया जाएगा individual person to person 20 times होगा, यानी कि सात से साढ़े सात लाख बच्चे उस रिजल्ट में शामिल होंगे। और अगर वैसा होता तो आप ये निश्चित मानिए कि 55 से जो पैंसठ का दायरा मैक्सिमम टीचर के द्वारा दिया गया था, उस रेंज में आपका रिजल्ट आ, सारे बच्चों का जो मैक्सिमम जो बच्चे डिजर्व करते थे उनका निश्चित रूप से रिजल्ट हो पाता। तो अब बच्चों का ये कहना है कि ढाई साल, पौने तीन साल, तीन साल से हमने लगातार मेहनत किया और कुछ एक मार्च से इतना अधिक कट ऑफ जाने के कारण हमारा रिजल्ट अभी रुक रहा है। और कुछ बोर्ड में तो आप देख सकते हैं और प्रत्याशित कितना अधिक आपका कट ऑफ गया है और कुछ बोर्ड में इतना ज़्यादा फ्लक्चुएशन रहा। हम वो एक उदाहरण के तौर पर कल भी बताए थे, मुजफ्फरपुर बोर्ड के एक सीट था आपका टाइपिंग वाला, वहाँ एससी कैंडिडेट का साढ़े छत्तीस कट ऑफ गया और उसी बोर्ड में स्टेशन मास्टर पोस्ट के लिए आपका कैटेगरी लेवल सिक्स सिक्स में साढ़े छियासी कट ऑफ गया। मतलब कि साढ़े छत्तीस, साढ़े छियासी, पचास मार्क्स का मार्जिन रहा, इतना ज़्यादा उतार चढ़ाव। आपका उदाहरण दूसरा हम दिए थे कि रेलवे जेई में भी क्या हुआ था कि जब सी बी टी वन का रिजल्ट दिया गया तो उस समय भी इंडिविजुअल जितना संख्या में दिया जाना था, जितना टाइम्स उतना रिजल्ट दिया गया, लेकिन पीटी के टाइम में ही ये तय कर दिया गया कि ये बच्चे दो पोस्ट के लिए क्वालिफाई किए हैं, ये बच्चे तीन पोस्ट के लिए क्वालिफाई किए हैं, ये बच्चे चार पोस्ट के लिए क्वालिफाई किए हैं। और सी बी टी टू जब वो बच्चे दिए तो कितना भी ज़्यादा मार्क्स आया तो वो दो ही पोस्ट में उनका फाइनल सिलेक्शन हुआ। तो ये चीज़ यहाँ पर भी हो सकता था। और सबसे बड़ा चीज़ है कि सेम पैटर्न में यूपीएससी पर, यूपीएससी में एग्जाम होता है, पीटी होता है, मेंस होता है, इसके अलावा इंटरव्यू होता है, एसएससी में पीटी होता है, मेंस होता है, इंटरव्यू होता है, स्टेट लेवल का जितना पीसीएस होता है, पीटी होता है, मेंस होता है, इंटरव्यू होता है। तो ये जब वहाँ पर भी अधिक से अधिक पोस्ट रहता है, पोस्ट ऑफ प्रेफरेंस वहाँ भी लिया जाता है, तो ये इनिशियली शुरू से ही लेवल बाय लेवल रिजल्ट क्यों, और जो पहले का प्रोसेस था वहाँ उसमें परेशानी कहाँ पर थी, और ये प्रयोग रेलवे के ही बच्चों के ऊपर क्यों? तो ये बात आप मान लीजिए, अगर आप चाहें तो इस आधार पर आप निश्चित रूप से दबाव बनाया जा सकता है। और पांच स्टेट में इलेक्शन भी है, तो निश्चित रूप से कोई भी गवर्नमेंट रिस्क नहीं उठाना चाहेगी। और ये कोई नाजायज़ मांग नहीं है, ये बिल्कुल आपका जायज़ मांग है। ये अलग बात है कि रेलवे उसको क्लियर की थी पहले आपका नोटिफिकेशन में, लेकिन अगर रेलवे को अगर ये बात समझाया जाए, अगर वो सम, समझ पाए विद्यार्थी के दर्द को, तो उनको इस चीज़ में इम्प्रूवमेंट लाना पड़ेगा। तो इसको लेकर के आज रात में जो मीटिंग है, कल आपको सारी बातें सामने आ जाएगी। और इसके अलावा हम ये भी कहना चाहेंगे कि जो स्टूडेंट जिनका रिजल्ट नहीं हुआ है, फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं, बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना पढ़ाई कंटिन्यू रखिए। जिस समय आपका protest का डेट निर्धारित होगा तो उस समय आप उसमें भाग लीजिएगा, अधिक से अधिक संख्या में भाग लीजिएगा, अधिक से अधिक ट्वीट रिट्वीट कीजिएगा और ये अभियान आपका सफल होगा। लेकिन ये बात आप मान लीजिए कि आगे ग्रुप डी का एग्जाम होना है, एक लाख तीन हज़ार प्लस वैकेंसी है, इसलिए सारा अपना एनर्जी को स्टोर करते हुए आप उस पर ग्रुप डी के एग्जाम पर लगाएं, ग्रुप डी की तैयारी में लगाएं कि ये जो गोल्डन अपॉर्चुनिटी एक सामने आपका बच गया है उसको अपने हाथ से ना जाने दें। क्योंकि आप देख रहे हैं कट ऑफ का जो वर्तमान स्थिति रहा है, तो अब ये आपको ये मान करके नहीं चलना है कि ग्रुप डी आपका बहुत आसान रह जाएगा, वहाँ पर भी कट ऑफ आपका ज़्यादा जाने की संभावना बनी रहेगी। इसलिए वहाँ भी सत्तर से पचहत्तर के बीच में आपका टारगेट होना ही चाहिए। अगर उससे कम रहता है फिर कन्फ्यूजन वाली स्थिति बनी रहेगी। तो और जिन स्टूडेंट का रिजल्ट हो गया है, पहले तो मेरे तरफ से, मेरे प्लेटफॉर्म संस्थान के तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं, वो शुभकामनाएं वैसे बच्चों को। और अगर ये आ, कुछ भी इसमें फेरबदल होता है तो ये आप दौड़ से बाहर नहीं होंगे, हम इस बात को निश्चित रूप से आपको बता सकते हैं। हाँ, ये अलग बात है कि अभी कंपटीशन आपका थोड़ा सा आसान हो गया है, फिर आपका कंपटीशन थोड़ा सा बढ़ जाएगा। लेकिन आपको भी आ, पूरी तरीके से चाहिए कि पूरा अपना ध्यान केंद्रित करके पूरी तरीके से आप CBT टू की तैयारी में लगाएं। और कल से हम कुछ CBT टू का भी स्पेशल अब आगे तैयारी कैसे आपका और बेहतर हो पाए, छोटा-छोटा वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। हो सकता है कि उससे कुछ ना कुछ फ़ायदा आपको हो। लेकिन ये जो बाकी स्टूडेंट का बिल्कुल भी जायज़ मांग है, इसमें भी सारे बच्चों को सहयोग करना ही चाहिए। चलिए इस वीडियो में हम इतना ही रखेंगे। धन्यवाद। और जो भी आगे इंफॉर्मेशन निकल करके आएगा वो हम आप तक पहुंचाएंगे। धन्यवाद। खूब अच्छे से पढ़िए, खूब मन से पढ़िए, बिल्कुल डिमोटिवेट नहीं होना है।